त्योहारों पर हम अक्सर सोचते हैं कि कम तेल और मसालों का खाया जाए, जो पूरी तरह से हेल्थी भी हो और टेस्टी भी, और साथ में त्योहारों का मज़ा भी आ जाए। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पूरी तरह से हेल्थी चूड़ा की रेसिपी। और इस चूड़े को हम बनाएँगे बहुत ही कम तेल और मसालों के साथ। हेल्दी चूड़ा बनाने के लिए हम सारी चीज़ें एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। चूड़ा बनाने के लिए मैंने दो कप पतला पोहा लिया है। ये पोहा ना इतना पतला होता है ना कि आप इसे आर पार देख सकते हैं। और ये पोहा ना आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर आराम से मिल जाएगा। पोहा बनाने के लिए मैंने सूखे नारियल को इस तरह से छोटे छोटे पीस में काट लिया है। नारियल के पीस ना आप अपने हिसाब से छोटे बड़े रख सकते हैं। और मैंने काजू लिए हैं वन फोर्थ कप, इस तरह से मैंने हाफ पीस में काट लिया है। साथ में हम लेंगे मूंगफली वन फोर्थ कप और साथ में रोस्टेड चना लेंगे वन फोर्थ कप। मसाले में हम हल्दी ले लेंगे और नमक लेंगे। और ये देखिए हरी मिर्च को इस तरह से मैंने काट लिया है, साथ ही कड़ी पत्ते लेंगे। तो हमें करना क्या है, कढ़ाई को मैंने गैस के ऊपर रख दिया और कढ़ाई के अंदर हम पोहा डाल देंगे। तो हमें पोहे को इस तरह से सूखा ही हमें रोस्ट कर लेना है, यानी हमें तेल वगैरह इसमें कुछ भी नहीं डालना है। तो बस इस तरह से हमें लगातार चलाते हुए पोहे को आठ से दस मिनट तक हमें इसे भून लेना है। जैसे जैसे हम भूनेंगे ना वैसे वैसे पोहा श्रिंक होते जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से क्रश करेंगे ना तो चूरा हो जाएगा पोहा। तो ये पोहा हमारा भुन चुका है। तो इस पोहे को हम एक तरफ रख देते हैं। मैंने यहाँ दूसरी कढ़ाई ली है और इसके अंदर मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। कढ़ाई के अंदर हम वन फोर्थ कप मूंगफली डाल देंगे। तो इस तरह से लगातार चलाते हुए हमें मूंगफली को भी लो मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। और ये देखिए मूंगफली चटकने लगी और कलर भी चेंज हो गया है, तो इसे कढ़ाई में से ही निकाल लेंगे। तो फिर से हम इसमें कढ़ाई के अंदर दो चम्मच तेल डाल देंगे। अब हमें चने को भी भून लेना है थोड़ा सा। वैसे तो ये भुना हुआ चना है, लेकिन हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे तेल के अंदर। बस थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए इसका, उतना ही हमें चने को भून लेना है। चने का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, तो बस हमें करना क्या है, इसे तेल में से हम निकाल लेंगे। एक बात याद रखें, सारा प्रोसेस हमें लो मीडियम फ्लेम पर ही करना है। तो फिर से हम इसमें डाल देंगे लगभग दो चम्मच तेल और बस इसी तरह से काजू को भी हम तेल में भून लेंगे। इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। और ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो बस इसी स्टेज पर हमें काजू भी तेल में से हम निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट आपको जो भी पसंद है आप चूड़े के अंदर डाल सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई के अंदर डाल देंगे तेल, एक चम्मच डाल देंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए ड्राई कोकोनट जो हमने काट के रखे थे ना, इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो बस इस तरह से लगातार चलाते हुए हमें कलर चेंज होने तक नारियल को भून लेना है। तो आप देख सकते हैं नारियल का कलर भी चेंज हो गया है, तो इसे भी हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे।
इस चूड़े को हम बहुत ही हेल्दी बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें बहुत ही कम तेल का यूज़ करेंगे। यहाँ हमारा चूड़ा भी ठंडा हो गया है तो बस हमें करना क्या है, चूड़े के अंदर जो सभी तली वाली चीज़ें हैं ना, हमने तली थी, सब डाल देंगे। तो बस सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से पोहे के अंदर मिला लेना है। यहाँ चूड़ा फाइनली हमारा तैयार हो गया है, बस हमें तड़का लगाना है। तो चलिए फटाफट से हम चूड़े के लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। कढ़ाई मैंने गैस के ऊपर रख दी है और इसके अंदर हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। पोहे के लिए इतना तेल सफिशिएंट है। तेल को गर्म होने देंगे और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सौंफ डाल देंगे। सौंफ डालने से ना चूड़े का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और साथ में हम बिल्कुल थोड़ी सी हींग डाल देंगे। कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे हम थोड़ी सी। और अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। तड़के के अंदर हम ढेर सारे कड़ी पत्ते डाल देंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। तो बस सभी चीज़ों को हम तेल में थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ हमारा तड़का तैयार हो गया है। तो इस कढ़ाई को हटा के मैं चूड़ी वाली जो कढ़ाई है ना, उसे मैंने गैस के ऊपर रख दिया है। तड़का हमने जो चूड़े के लिए तैयार किया है ना, उसे हम डाल देंगे और तड़के को डालकर सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। यहाँ मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखा है और इसे हम मिला लेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं चूड़े के अंदर बिल्कुल भी तेल नहीं दिख रहा है और आप देख सकते हैं तड़का हमारा जो है ना पोहे के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और चूड़े का कलर भी चेंज हो गया है। तो बस इसमें हम डालेंगे थोड़े और मसाले। अभी तक हमने चूड़े के अंदर नमक नहीं डाला है तो अब हम नमक डाल देंगे। नमक मैंने आधा चम्मच डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। और साथ ही चूड़े को चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और साथ में चूड़े के अंदर मैं पिसी हुई चीनी डाल दे रही हूँ आधा चम्मच। इससे क्या होगा ना, चूड़े का टेस्ट थोड़ा खट्टा मीठा आएगा। तो बस सभी को हमें अच्छी तरह से मिला लेना है। और अगर आपको मीठा पसंद नहीं है चूड़े के अंदर तो आप पिसी हुई चीनी स्किप कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सभी मसाले चूड़े के अंदर अच्छी तरह से मिला लिए हैं। कम तेल वाला चूड़ा हमारा यहाँ बनके तैयार हो गया है। इस चूड़े को हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद में आप इसे एयरटाइट कंटेनर के अंदर भर के रख सकते हैं। इस चूड़े को आप पंद्रह दिन से ज़्यादा भी स्टोर करके रख सकते हैं। मार्केट में मिलने वाले चूड़े से भी ज़्यादा ये चूड़ा टेस्टी लगता है। तो इस दिवाली पर आप ये चूड़ा घर में ज़रूर बना के देखें और कैसा बना है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो दोस्तों मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ में।